पूस्कार मैं हूँ खुश्बुचा और आप देख रहे हैं वाई एंडी न्यूज आईए हम बात करेंगे उस मुद्धे पर जो इस समय महराश्ट्र में चल रहा है एक एहम मुद्धा है जो कि बाल योगी सदानन्द जी का आश्रम है वसई के तुंगारेसर पहाड पर सदानन्द जी का आश्रम स्थित है जिसे सुप्रिम कोट दौरा तोडने के आदेश दिये गए इस आदेश का पालन करते हुए वसई महानगर पाली का कारवाई कर रही थी जैसे ही या बाद ब दौरान आश्रम की इमारत जेसीपी पर गिर गई जिससे चालक की मौद जगा पर हो गई और हेलपर की हालत गंभीर बताई जा रही है आईए जानते हैं कि बाबा के शद्धालों का क्या कहना है मेरा नाम पावन गरत आज क्यों करता हुए जिनके आश्रम पर तोड़क कारवाई चालू है तो उसके बार में आम लोग निशेद कर रहे हैं आज ही नहीं कल भी गोड़देना के पे हुआ राही गाव में हुआ विरार वसे सब जगे पे हमारे जो बाबा के भक्त है जिनक अब भक्त यहां पर जमाओ के निशेद आंदुलन किया हुआ है नहीं कोई तोड़ फोड़ किया हुआ है नहीं किसी को गाली दिया हुआ बजन करके हम लोग ने कल भी होई से ही गोड़देनागा हमरे पाहिंदर में हम लोग ने आंदुलन किया था निशेद हमका हमारा ख हुभिग दॉड़क दोड थीशन लेक्त ऍंदि splits मिलीघार अच्छिट नियुन कर मेंकर चाथ करना ड़ी माज़ा प्रशनमा एकट प्रस्पाना यहां थे मसलानी रिख सी हाँ तर्मागी तोड़क करवा याशा पदेतने का करा लाव लेला है दूसरा रशना आहा है कि एक कुटले लोक्षा ही है कि सदानाज मर्वाजन चाह आश्रमाचे खाली तीन हजार पोलीस आणी वर्ती दीड़ते दोन हजार पोलीस आणी प्रत्तेक आगरी कोई चाह गाव मदे प्रत्तेक आगरी कोई समाज आज परेंतर रश्तावर उत्रमागी तर्लेला है जागरी कोई शाली समाज एक कतर विद्रा उतर लेला है क्या तुंगारेश्वर में सदनन्द महाराज करके रहते हैं उमर के 12 साल में वो अपना घरदा छोड़के बच्पन में ही तुंगारेश्वर प्राड इविए उपर गए अद 53 साल हो गए क्या महाराज जी वहाँ पर रहते हैं महाराज वो परशुराम की भूमी है और वहाँ आप यह हजारो जो रुगन है उन्हें अपने आयुर्वेदिक दवास से जड़ी बुटी से अच्छे किया है महाराज का इतना प्रस्ता है कि हजारो मंदीर के उन्हें प्रांपतिष्टा की है महाराज का संदमान आज अपने महारस्ट में नहीं तो पुरे देशबर में है वो भगवत गिता के माद्यम से पुरी देश बर में गुमते रहते हैं लाखो उनके भाविक है इसे माराज जी का जो आश्रम है और वहाँ पे शिव जी का मंदिर है ये मंदिर तोडनी की कारवाई ये सुप्रीम कोड के आदेश के उपर एक गोयंका करके है उनने एक रिट करने वगरे ऐसा कुछ विशे नहीं था लीगली डॉक्यमेंट्स उनके पास होने से वहने के बावजुद भी महाराज के उपर एक आरवाई की जा रही है हमने रिक्वेस्ट किया क्या ये कोट में के चालू है आज रिट थी तो आप कुछ समय रुक सकते हो जब कोट में र प्यास किया गया तो आज बक्त निमास गिरा एकल मंदीर गिराएंगे ये भी भावना आम में सभी लोगों में हैं और हिंदू जनता में रोश है बहुत बड़ा रोश है तो उन्होंने ऐसा नहीं करना चाहिए ये मांग को लेके सभी कारे करता अभी तो कुछ नहीं किया ह अभी तो एक जाकी है अभी बागी बहुत कुछ बाकी है अभी बाकी बताएंगे अरबिन दुबे जी ये क्या पुरा मसला था अपने जो आज ये रस्ता रोश्ग को अन्दोलंन ए एल्ए मसला ऐसा था आज हमारा डेर सो वर्स पुराना मंदिर अपना बालयोगी दास्रम देर सव और्स कुराना है ए आस्था का केंद्र है हिंदू का आस्था का केंद्र है ठीक है सुप्रेम कोर्ट कहती है लेकिन आज सुप्रेम कोर्ट क्या अन्य जो और धर्म अस्थल हैं उनके लिए कभी इतना जोर्जबर जस्ती करती है क्या खाली हिंदूओं को आग को भी इसी प्रकार से होना चाहिए ना आज हमारा मंदिर तोड़ने का प्रयास होता है तो जब हिंदू का सब्रका बाद तूड़ जाएगा तो दुनिया हील जाएगी और हील ही रही है आप पी अगली क्या क्या स्टेप लेंगे आपका हमारा है कि हमारे मंदिर को वहां आज कितने लोगों को है लोगों को अंदर लिये हैं तो हम लोग तो हमारा झाया में लिखना प्रारंब किआब का हम तो अपने लाद गया क्या है और खिर्राद अगर अगर वासिनिधा गर जाव्करोंत वानानस के आगे सुप्रीम कोट भी जुकता है तो आपकी तरक्तारी सब्सक्राइब तक हमारा जो मंदिर है और उसको वैसे वह सुरचित ठोड़े और उसको अधिकरहित करके अपने जो टीम है उन टीम को देना चाहिए दिन मिलावित आप सवात अंतिवाड़ी बोल रहा हूं वि सुनदू परश्छा से अगला जो पुछ तब अगले क्या कारिक्रम है अब हमने छोटा सा हमारे आके यहां जो कारिकरता रहते वही कारिक्रम में आए थे अगर वह उस चीज को है हाथ लगाएंगे तो उग रहां लोग करेंगे दूसरा है आप सुप्रींग कोड की बात करते हैं हाई कोड का आदर है कि पूरे बंबई में जो भोगा लगाए है भोगा उटारा जाए अभी तक क्या कर रहा है कानून एक भी भोगा नहीं उतारा बलकि माइक बढ़ा दिया आवाज बढ़ा दिया हम लोगों सबादी कोड को खोखें तराज बैट जो बज्ड़नदल च्रान रंपवा इसीट्रण उप्र हीला में क्या है पुठी पूरा मह 93 अगर को में कंदान बाबा का अश्रम है वो क्या सुप्रिम कोड में चल रहा है कि उस मामले में बंदभस नगाया है क़को कश्मेरा प्छार्प्री प्ंद के पास के थो तीन लोग यहां खड़े हैं वेस्टर्न हो टेल के पास कि कश्मेरा पुलीस वेस्टरा नो में पास गया हैं दो लोगों को मैं सी ताभे में लिया बाजुमेंदों लोक थे ऐसे च्स लोग थे दो दो लोग करके बाजुमें खड़े थे उनको ताभे में लेके पॉलिटिसल में लाया गया उनको पूछा गया कहां जा रहे तो वो जो करवाई चरी है वहां उसका निश्यत करने के लिए वो सिरसाट भाठा पारगल जिरे में जाने वाले थे ऐसा उन्होंने बत करने वाला है जब उनके प्रिपेंस पर जाएंगे उसके बात चीख करते हों करने वाले वह बाबा की जौन यह हैं बाबा को यहां पर पाल करते रहे नहीं सब्सक्राइब करना पर समझ और प्रसारित किये जाने तक सुप्रिम कोड का फैसला आया कि आस्रम यथा स्थिती में रहेगा और आस्रम पक्ष को 14 दिन की महलत दी गई जो भी कागजाद है वह कोड के सामने पेस करें